डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। यह वीडियो है 19 October 2021 मंगलवार के दैनिक राशिफल के बारे में। यह राशिफल आपको एक दिन पहले दिया जाता है आपकी सुविधा के लिए। हर वीडियो की तरह क्या उपाय करना है 19 अक्टूबर को, उसके बारे में आपको वीडियो के अंत में पता चल जाएगा। तो शुरुआत करते हैं 19 अक्टूबर 2021 के दैनिक राशिफल का mesh rashi के साथ। mesh rashi के लिए आज का दिन है पॉजिटिविटी का और इंस्पिरेशन का। माइंडसेट काफ़ी पॉजिटिव रहेगा और किसी चीज़ से या किसी इंसान से, किसी सिचुएशन से, किसी से भी इंस्पायर्ड हो सकते हैं, इंस्पिरेशन ले सकते हैं। आप देखेंगे किसी को कि वो कितनी नेगेटिव सिचुएशन से भी ऊपर उठ गया या कितनी आसपास उसके विघ्न थे उनसे भी उसने प्रयत्न करके निकलने की कोशिश करी। तो ऐसी किसी चीज़ से या किसी भी पॉजिटिव चीज़ से आप आज इंस्पिरेशन लेने की कोशिश करेंगे। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं आज का दिन बहुत अच्छा दिख रहा है। मेंटल क्लैरिटी रहेगी। आपके एक्शंस हो या इमोशंस, सभी में एक क्लैरिटी दिखेगी। अपने कलीग्स के साथ आपका कम्युनिकेशन भी काफ़ी क्लियर रहेगा। कोई प्रोजेक्ट मिलता है जिसमें एज अ टीम मेंबर काम करना है तो बहुत ही अच्छा करेंगे। जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए तो आज का दिन बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छे धन योग हैं। जो लोग पार्टनरशिप में काम करते हैं उनके लिए तो और भी अच्छा दिन दिख रहा है। कुछ ना कुछ ऐसा हो सकता है, हो सकता है आपके पार्टनर कोई बहुत अच्छी डील ले आएँ या कुछ भी धन से रिलेटेड भी हो सकता है या कुछ ऐसा भी हो सकता है जो आपके बिजनेस को काफ़ी फ़ायदा देगा। तो बिजनेस के हिसाब से भी आज का दिन बहुत अच्छा दिख रहा है। लव एंड रिलेशनशिप पे चलते हैं। अच्छा दिन है आज का, लेकिन उन लोगों से ये कहूँगा जिनका रिलेशनशिप कहीं आज जाके थक गया था या स्टेगनेट हो गया था, रिलेशनशिप कहीं पे जाके एक जगह पे अपने सेचुरेशन लेवल पे पहुँच गया है, तो आज कुछ क्रिएटिव करने का मौका मिलेगा। दिमाग में भी आएगा, दिल में भी आएगा कि आज कुछ क्रिएटिव करते हैं जिससे आपके रिलेशनशिप को जो थोड़ी एक तो स्टेबिलिटी मिले और जो पिछले कुछ दिनों से वो एक स्टैग्नेट सा हो गया था उसमें थोड़ा फ़र्क पड़े। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन थोड़ा नेगेटिव दिख रहा है।
अपने माइंड में भी काफ़ी उत्पन्न होगी वाद विवाद की स्थिति, विचारों की। कुछ कुछ सोचेंगे, कभी नेगेटिव थॉट्स आएंगे, कभी कंफ्यूज्ड होंगे। साथ ही में आपका आ, किसी अपने दोस्त से भी आज वाद विवाद हो सकता है। ये सब नेगेटिविटी रहेगी जिसका आपके स्टडी पे थोड़ा नेगेटिव असर ज़रूर पड़ेगा। हेल्थ के हिसाब से स्किन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो सकती है और साथ ही में डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स थोड़े से आज तंग कर सकते हैं। लकी नंबर है वन यानी कि एक। लकी कलर है आपका ब्लू और भाग्य प्रतिशत है 75%। अब चलते हैं टॉरस यानी कि vrishabh Rashi की तरफ। आज का दिन है अपने लिए एक स्टैंड लेने का। कई बार ऐसा होता है कि हमारे आसपास के लोग या तो हमारी बातों पे ध्यान नहीं देते, उसको ज़्यादा महत्व नहीं देते और हमेशा दबाने की कोशिश करते हैं। लेकिन आज आपको ये चीज़ें बदलनी पड़ेंगी। अगर आपके कुछ थॉट्स हैं, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसमें आप बहुत स्ट्रांगली बिलीव करते हैं और आस आपके आसपास के लोग आपको वह करने से रोक रहे हैं, तो आज आपको अपने लिए स्टैंड लेना पड़ेगा। जिस चीज़ में विश्वास करते हैं वही चीज़ करिएगा। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं थोड़ा तनाव भरा दिन रहेगा। एक तो हो सकता है रिसेंटली आपने कुछ गड़बड़ कर दी हो अपने करियर में, अपने जॉब में, तो उसके कारण थोड़े गिल्ट सी फीलिंग रहेगी। साथ ही में कुछ लोगों को यह ख्याल आ सकता है कि आ, हो सकता है वो अपने जॉब को या अपने करियर को कंपेयर करें किसी से, या अपने दोस्त से, अपने किसी रिश्तेदार से, और ये सोचे कि अगर मैंने पहले कुछ कर लिया होता, कुछ और पढ़ लिया होता, कोई जॉब चेंज कर ली होती, तो शायद आज मेरी जॉब और अच्छी होती और हाई पेइंग होती। तो ऐसे विचार मन में आएंगे जिसके कारण थोड़े परेशान रह सकते हैं। बिजनेस के लिए आज का दिन ठीक ठाक दिख रहा है। अगर गवर्नमेंट की तरफ से या हायर अथॉरिटीज़ की तरफ से कुछ काम अटक रहे थे तो उससे रिलेटेड कोई पॉजिटिव न्यूज़ आज मिल सकती है। लव एंड रिलेशनशिप के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। नया रिलेशनशिप स्टार्ट करना हो या फिर अपने करंट रिलेशनशिप में थोड़ा रोमांटिक टच देने की बात हो, या शादी से रिलेटेड बात नहीं बन रही हो, वह भी आज बन सकती है। ओवरऑल लव एंड रिलेशनशिप के लिए आज का दिन बहुत पॉजिटिव है, बहुत अच्छा है। स्टूडेंट्स के लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा दिख रहा है। अपने करियर पे काफ़ी फोकस रहेंगे और अपने करियर के बारे में बहुत सोचेंगे और स्टडी पे भी आज आपका पूरा का पूरा ध्यान रहेगा। काफ़ी फर्टाइल रहेगी आपकी सोच, काफ़ी इमेजिनेशन भी आपकी काफ़ी अच्छी रहेगी। हेल्थ के हिसाब से हाथों में थोड़ा दर्द रह सकता है और जोड़ों में थोड़ा सा दर्द रह सकता है। जैसे जैसे दिन बढ़ेगा रात की तरफ, रात को जाके थोड़ी सी एंग्जाइटी, थोड़े से एंग्जाइटी के इश्यूज आपको हो सकते हैं। लकी नंबर है सेवन, लकी कलर है ब्लैक, भाग्य प्रतिशत है 65 परसेंट। चलते हैं जेमिनाई यानी कि Mithun Rashi की तरफ। अब बहुत दिनों से अपनी दिनचर्या में, अपनी लाइफ में कुछ चेंज लाने की कोशिश कर रहे थे। हर रोज़ सोचते थे कि कल से ये करूँगा, या तो सोचते थे कि कल से जल्दी उठूँगा, सुबह एक्सरसाइज करूँगा, कुछ रीडिंग करूँगा, या कुछ भी ऐसे करने की सोच रहे थे लेकिन नहीं कर पा रहे थे। आज आपको मौका मिलेगा और काफ़ी संकल्पित भी रहेंगे वो चेंज को एग्जीक्यूट करने में। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं आज काफ़ी लेज़ी फील करेंगे, ज़्यादा काम करने का दिल नहीं करेगा। हो सकता है यह दिल भी करे कि आज ऑफिस ही ना जाए, कोई बहाना मारकर छुट्टी लेने का दिल करेगा। ओवरऑल काफ़ी लेज़ी दिन बीतने वाला है as far as your job is concern. ज़्यादा काम करने का दिल नहीं करेगा। बिजनेस के हिसाब से काफ़ी महत्वपूर्ण दिन हो सकता है आज का। आज हो सकता है आपको कोई बहुत बड़ा डिसीजन लेना पड़े, कोई ऐसा डिसीजन जिसके लिए बहुत टाइम से तैयारी कर रहे थे, बहुत टाइम से वेट कर रहे थे, आज वह डिसीजन आपको लेना पड़ सकता है। अच्छा दिन है आज का बिजनेस के हिसाब से। लव एंड रिलेशनशिप के हिसाब से आज का दिन अच्छा नहीं है। काफ़ी तनावपूर्ण स्थितियां रहेंगी, मेंटल क्लैरिटी की कमी रहेगी, मेंटल कंपैटिबिलिटी की कमी रहेगी, काफ़ी परेशान रहेंगे अपने रिलेशनशिप को लेकर, अपने पार्टनर को लेकर। मेंटल तौर पे तो, मेंटल लेवल पे तो बहुत ही ज़्यादा परेशान रहेंगे। अच्छा दिन नहीं दिख रहा। स्टूडेंट्स से ये कहूँगा कि एक तो आपको ट्रैवल करना पड़ सकता है अपनी पढ़ाई को लेकर, या हो सकता है किसी और चीज़ को भी लेकर। आ, साथ ही मैं ये कहूँगा कि जल्दबाजी से आज कोई भी डिसीजन मत लीजिएगा, जल्दबाजी से पढ़ाई करने की कोशिश मत कीजिएगा, वरना उसका बुरा इम्पैक्ट आपके स्टडी पे पड़ेगा। हेल्थ के हिसाब से जोड़ों में थोड़ा दर्द रह सकता है, साथ ही में दिन के लेटर हाफ में अचानक से सर दर्द हो सकता है। लकी नंबर है पाँच, लकी कलर है आपका स्काई ब्लू, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। अब चलते हैं कैंसर यानी कि kark Rashi की तरफ। बहुत पॉजिटिव दिन है आज आपका, बहुत अच्छा दिन है हेल्थ के हिसाब से भी और पैसे के हिसाब से भी। लक्ष्मी जी आती हुई दिख रही हैं, किसी भी स्वरूप में आ सकती है, अष्टलक्ष्मी होती है, ज़रूरी नहीं पैसा ही हो, एक अच्छी हेल्थ भी बहुत अच्छा एक लक्ष्मी जी का स्वरूप है। लेकिन आज हेल्थ भी अच्छी होगी और पैसा भी आता हुआ दिख रहा है। बहुत अच्छे धन योग, लक्ष्मी प्राप्ति के योग बने हुए हैं कुंडली में, वर्ग कुंडलियों में। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं आज का दिन ट्रांसफॉर्मेशन दिखा रहा है, चेंज दिखा रहा है। जॉब स्विच करना चाहते थे तो बहुत अच्छा दिन है, ऑफर लेटर आ सकता है, कहीं से ऑफर आ सकता है, कहीं से इंटरव्यू का कॉल आ सकता है और बहुत जल्दी ही सब कुछ हो जाएगा।
अपनी करंट जॉब में भी अगर पोर्टफोलियो चेंज करना चाहते थे, डिपार्टमेंट चेंज करना चाहते थे, कहीं ट्रांसफ़र चाहते थे, तो उससे रिलेटेड भी कुछ बहुत पॉजिटिव न्यूज़ आ सकती है। जो भी चेंज होगा बहुत हद तक पॉजिटिव ही होगा। अच्छा दिन दिख रहा है जॉब के हिसाब से भी। जो लोग बिजनेस करते हैं आज बहुत एग्रेसिव रह सकते हैं, अपने कंपिटिटर्स पर, अपने प्रतिद्वंदियों पर बहुत भारी पड़ेंगे और ऐसा होना भी चाहिए। जब आप बिजनेस करते हैं तो सभी आपके प्रतिद्वंदी होते हैं, भले ही छोटे हों या बड़े। तो आज काफ़ी कॉम्पिटिटिव रहेंगे, काफ़ी एग्रेसिव रहेंगे, लेकिन एक पॉजिटिव तौर पर। लव एंड रिलेशनशिप के बारे में ये कहूँगा कि आज थोड़ा अपने पार्टनर को ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। हो सकता है कहीं वो अकेले फील कर रहे हों, हो सकता है उनकी पर्सनल लाइफ में या प्रोफेशनल लाइफ में कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हो जिसको लेकर काफ़ी तनावग्रस्त हों, काफ़ी परेशान हों। तो आपको आज उनसे थोड़ी बात करनी है और अपने आप थोड़ा उनकी लाइफ में इन्वॉल्वमेंट बढ़ाने की कोशिश कीजिए। उनसे पूछ लीजिए कि भाई क्या चल रहा है, काम में क्या चल रहा है, या कुछ अगर और पूछ सकते हैं आपको, आप उनके साथ रिलेशनशिप में होंगे तो आपको काफ़ी चीज़ें पता ही होंगी, यह स्वाभाविक ही है। तो उनकी लाइफ में थोड़ा इन्वॉल्वमेंट बढ़ाने की आज कोशिश कीजिएगा। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन अच्छा दिख रहा है। अगर आने वाले दिनों में कुछ कोई एग्ज़ाम है आपका तो उसको लेकर आज प्रिपरेशन आपकी बहुत अच्छी रहेगी। थोड़ा सा ट्रैवल करना पड़ सकता है। हेल्थ के हिसाब से आज का दिन बहुत अच्छा दिख रहा है, कोई ज़्यादा मेजर प्रॉब्लम नहीं दिख रही। लकी नंबर है फोर, लकी कलर है आपका पर्पल, भाग्य प्रतिशत है 80%। अब चलते हैं लियो यानी कि Simha Rashi की तरफ। आज का दिन काफ़ी स्पिरिचुअल रहेंगे। साथ ही में आज का दिन ऐसा रहेगा कि जिनसे आपकी बनती है या जिनसे आपके थॉट्स मिलते हैं, आपका दिल केवल उन्हीं से वार्तालाप, उन्हीं से बातें करने का करेगा। जिनसे आपके थॉट्स नहीं मिलते, जो आपको थोड़े नेगेटिव वाइब्स देते हैं, उनसे तो आप आज कोसों दूर रहने की कोशिश करेंगे, उनसे बात करने का ज़रा भी प्रयास नहीं करेंगे, बिल्कुल दूर रहने की कोशिश करेंगे उनसे। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं उनसे ये कहूँगा कि जितना आपका काम है या जो आपका काम है, जो आपका पोर्टफोलियो है, सिर्फ उसी पे आज ध्यान दीजिएगा, वरना किसी प्रॉब्लम में पड़ सकते हैं। अगर इधर उधर ताका झांकी करी, दूसरों के काम में अपना ध्यान देने की कोशिश करी तो कुछ ना कुछ प्रॉब्लम में पड़ेंगे। सिर्फ अपने काम से काम रखें। बिजनेस के हिसाब से थोड़ा नेगेटिव दिन दिख रहा है उस तरीके से कि आप किसी रिसेंटली हो सकता है सिचुएशन में फंस गए हो, सकता है कोई बुरी डील हो, कुछ ऐसी चीज़ हो जो बहुत अच्छी ना हो और आप उससे निकलने का बहुत प्रयास कर रहे थे, तो आज भी उससे निकल नहीं पाएंगे, उसमें फंसे रहेंगे, जिसके कारण काफ़ी फ्रस्ट्रेटेड रहेंगे।
लव एंड रिलेशनशिप पे चलते हैं। आज थोड़ा संभल के रहिएगा, क्योंकि हो सकता है कोई आपके जानने वाला, कोई आपके आसपास वाला, कोई रिलेटिव, कोई दोस्त कुछ ना कुछ ऐसी चाल चले जिससे आपके रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आए। हो सकता है वो आपके अच्छे रिलेशनशिप से चिढ़ते हों, तो कुछ ना कुछ षड्यंत्र रचने की कोशिश कर सकते हैं जिससे आपके रिलेशनशिप पर नेगेटिव असर पड़े। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन बहुत अच्छा नहीं दिख रहा, काफ़ी तनावपूर्ण स्थिति रहेगी। हो सकता है आपके किसी दोस्त ने, आपके को स्टूडेंट ने भी आपको धोखा दिया हो रिसेंटली, या आज वह धोखे का के बारे में पता चलेगा, जिसको कारण काफ़ी दुखी रहेंगे, तनावपूर्ण रहेंगे, तनावपूर्ण स्थिति रहेगी, जिसका बुरा असर आपके स्टडी पे पड़ेगा। हेल्थ के हिसाब से आज का दिन ठीक है। गले से संबंधित कुछ रोग तंग कर सकते हैं। लकी नंबर है आठ, लकी कलर है आपका डार्क ब्लू, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। चलते हैं वर्गो यानी कि Kanya Rashi की तरफ। आज इंट्यूशन बहुत क्लियर रहने वाला है, इमेजिनेशन भी अच्छी रहेगी। इंट्यूशन के दम पर अगर आपने अपने इंट्यूशन पर भरोसा दिखाया तो कुछ बहुत अच्छा हासिल आज कर सकते हैं। फ्यूचर के बारे में काफ़ी सोचेंगे। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं, किसी डिसीजन का वेट कर रहे थे तो आज चीज़ें टलेंगी और पोस्टपोन होंगे, जिसके कारण थोड़े फ्रस्ट्रेट होंगे। जो लोग नई जॉब का वेट कर रहे थे, कहीं से कॉल का वेट कर रहे थे, ऑफर लेटर का वेट कर रहे थे, उनको ये लग रहा था कि आज ऑफर लेटर आ जाएगा, उनके लिए अभी थोड़ा डिले होता हुआ दिख रहा है, थोड़ा पोस्टपोनमेंट होता हुआ दिख रहा है। बिजनेस के हिसाब से आज का दिन बहुत अच्छा नहीं है, लॉसेस हो सकते हैं, खर्चे बढ़ सकते हैं। साथ ही में हो सकता है आपके किसी प्रतिद्वंदी ने आप पे, आपके बिजनेस पर कुछ तंत्र क्रिया करी हो, उसका आज नेगेटिव रिजल्ट देखने को मिल सकता है। अगर तंत्र क्रिया से ग्रसित हो तो मुझसे सुझाव ले सकते हैं, मेरे व्हाट्सएप पर पहले मैसेज कर दीजिएगा, बाद में बात कर लेंगे। लव एंड रिलेशनशिप के हिसाब से ये कहूँगा कि आज का दिन है जब आपको अपना एग्जिस्टेंस यानी कि अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट दोबारा पानी है। हो सकता है रिसेंटली कुछ ऐसा हुआ हो कि आपके पार्टनर आपसे ढंग से बात नहीं कर रहे हों, आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट पर बार बार चोट पहुंच रही हो, लेकिन ताकि रिलेशनशिप पर बुरा असर ना पड़े इसके कारण आप शायद चुप रह रहे हों। तो आज वो चुप्पी तोड़नी है और उनको रियलाइज़ कराना है कि आप भी इस रिलेशनशिप में बराबर के भागीदार हैं। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा दिन दिख रहा है। अचानक से कोई बहुत अच्छी न्यूज़ आ सकती है, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आ सकती है जो आपको काफ़ी खुश कर देगी। हेल्थ के हिसाब से जिनको डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है। जिन लोगों ने रिसेंटली अचानक से वेट पुट ऑन किया है उनसे ये कहूँगा कि एक बार डॉक्टर से चेकअप करवा लें, पूरी बॉडी का फुल चेकअप करवा लें। हो सकता है थायराइड या किस कुछ ऐसी प्रॉब्लम आपको हो।
लकी नंबर है टू, लकी कलर है आपका पिंक, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। अब चलते हैं लिब्रा यानी कि tula rashi की तरफ। आपका भी इंट्यूशन आज बहुत अच्छा रहेगा। अपने इंट्यूशन के चलते अपने इंट्यूशन पे भरोसा दिखाएंगे तो बहुत अच्छा कुछ हासिल कर सकते हैं। साथ ही में काफ़ी चैरिटेबल रहेंगे, दूसरों की हेल्प करने के लिए पूरी तरह से रेडी रहेंगे। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं उनसे कहूँगा कि आज रिस्क बिल्कुल भी मत लीजिएगा, कुछ ओवर एक्साइटमेंट में आकर बिल्कुल मत कोई चीज़ कीजिएगा, वरना बहुत भारी पड़ सकता है, बहुत नेगेटिव इम्पैक्ट रहेंगे बहुत लॉन्ग टर्म तक। तो थोड़ा संभल के आगे बढ़िएगा, अपने सेंसेस पर संयम रखिएगा। जो लोग बिजनेस करते हैं वो आज कुछ चेंज लाने की कोशिश करेंगे। हो सकता है कोई डील जो बहुत अच्छी नहीं जा रही हो उसमें से निकलने की कोशिश करें, भले ही उसमें थोड़ा सा लॉस भी हो जाए, लेकिन उनको पता होगा कि अभी वाला जो लॉस है वो झेल लेंगे, लेकिन जो लॉन्ग टर्म में इससे लॉस होने वाला है वो नहीं झेल पाएंगे। तो आज किसी डील से आप निकल सकते हैं। थोड़े अपना दिमाग का काफ़ी आपको ज़्यादा प्रयोग करना पड़ेगा। लव एंड रिलेशनशिप पे चलते हैं। अपने पास्ट में जाएंगे, हो सकता है आपके पार्टनर ने पास्ट में कुछ चीज़ आपको गलत कही हो या उनका कोई एक्शन हो जो बहुत गलत हो, उसके बारे में आप सोचेंगे, वो थॉट्स बार बार आपके माइंड में आएंगे, जिसके कारण रिलेशनशिप पे थोड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ सकता है। बहुत अच्छा दिन तो नहीं है, थोड़ा अपने विचारों पर संयम रखेंगे तो अच्छा होगा। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन ओवरऑल काफ़ी अच्छा दिख रहा है, कोई अच्छी न्यूज़ मिल सकती है, स्टडी पे भी पूरा ध्यान रहेगा। अच्छा दिन है स्टूडेंट्स के लिए। हेल्थ के हिसाब से कहीं से कट लगने से थोड़ा सा दिक्कत हो सकती है, खून बह सकता है। आ, साथ ही में घुटनों में भी थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकती है, घुटनों में थोड़ा दर्द रह सकता है। लकी नंबर है आपका तीन, लकी कलर है आपका पर्पल, भाग्य प्रतिशत है 65%। अब चलते हैं स्कॉर्पियो यानी कि vrishchik Rashi की तरफ। मेंटल क्लैरिटी बहुत अच्छी रहेगी, चीज़ों को समझने की क्षमता बहुत अच्छी रहेगी। हो सकता है पिछले कुछ दिनों से थोड़ा सा चीज़ों को समझने में प्रॉब्लम आ रही हो, कुछ समझ नहीं आ रहा हो, कन्फ्यूजन की स्टेट हो, आज वो बहुत हद तक दूर होता हुआ दिख रहा है। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं आज का दिन बहुत अच्छा है, स्पेशली वह लोग जो एज अ टीम मेंबर काम करते हैं, यानी कि आपको ऐसे प्रोजेक्ट मिलते हैं जो एज अ टीम आपको पूरे करने होते हैं, तो बहुत फ्रेंडली एटमॉस्फेयर रहेगा वहाँ पर और चीज़ें बहुत आराम से पूरी हो जाएंगी एक दूसरे के सपोर्ट से। जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए भी आज का दिन अच्छा है, काफ़ी अथॉरिटेटिव रहेंगे, हो सकता है कोई बहुत बड़ी डील आपको गवर्नमेंट की तरफ से या किसी बहुत बड़ी कंपनी की तरफ से आपको आज कोई डील मिल जाए। अच्छा दिन दिख रहा है बिजनेस के हिसाब से। लव एंड रिलेशनशिप के हिसाब से बहुत अच्छा दिन नहीं है, थोड़े एग्जॉस्टेड फील करेंगे फिजिकल तौर पर। हो सकता है पिछले कुछ दो तीन दिनों में काम ज़्यादा हो, ढंग से सोए ना हो, जिसका असर आपके रिलेशनशिप पर दिखेगा थोड़ा नेगेटिवली, क्योंकि थोड़े एग्जॉस्टेड, थोड़े थके हुए आप रहेंगे। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन बहुत अच्छा दिख रहा है। आ, हो सकता है पिछले कुछ दिनों से आप गाइडेंस ढूंढ रहे हो, आपको लग रहा हो कि हाँ कोई ऐसा इंसान मिल जाए जो मेरे को गाइड कर दे, तो आज आपको एक बहुत अच्छी गाइडेंस मिल सकती है। हेल्थ के हिसाब से थोड़ा दिन के अंत में थोड़ा सा तनाव में रह सकते हैं, थोड़े से एंग्शियस रह सकते हैं, एंग्जाइटी की प्रॉब्लम रह सकती है। लकी नंबर है आठ, लकी कलर है आपका रेड, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। अब चलते हैं सेजिटेरियस यानी कि Dhanu Rashi की तरफ। आज आपको क्या करना है या आने दो आने वाले दो तीन दिनों में आपको क्या करना है उसके बारे में काफ़ी क्लियर रहेंगे और उसके हिसाब से ही अपना पूरे आने वाले दिन और आज का दिन प्लान करेंगे। साथ ही में सेल्फ मोटिवेटेड रहेंगे, मोटिवेशन की कोई भी कमी नहीं रहने वाली। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं आज का दिन अच्छा दिख रहा है, टीम वर्क का दिन है। हो सकता है पिछले दो तीन दिनों से कोई प्रोजेक्ट मिल रहा हो जो डिले हो रहा हो, लेकिन आज टीम वर्क की मदद से उस प्रोजेक्ट को बहुत अच्छी तरह से पूरा कर लेंगे। बिजनेस जो लोग करते हैं उनसे कहूँगा कि आज का दिन है, रिस्क आपको बिल्कुल भी नहीं लेना। दूसरों की बातों में आकर या ओवर एक्साइटमेंट में आकर कुछ गड़बड़ कर सकते हैं आप, तो आज रिस्क बिल्कुल भी नहीं लेना। बहुत सोच समझ के जो भी कीजिएगा वो बहुत सोच समझ के कीजिएगा। आज कोई डिसीजन अगर लेना हो तो उसको टाल दीजिए, आने वाले दो तीन दिन में उसके बारे में सोच विचार कीजिएगा। लव एंड रिलेशनशिप के हिसाब से बहुत अच्छा दिन नहीं दिख रहा, काफ़ी वाद विवाद की स्थिति होगी, मेंटल थॉट्स बिल्कुल नहीं मिलेंगे, मेंटल कंपैटिबिलिटी बिल्कुल अच्छी नहीं रहेगी। छोटी छोटी बातों पर एक दूसरे पर कटाक्ष मारेंगे और कटाक्ष के बाण मारेंगे और काफ़ी झगड़े आपके आज हो सकते हैं। स्टूडेंट्स के लिए भी आज का दिन अच्छा नहीं दिख रहा, काफ़ी तनाव में रहेंगे। हो सकता है रिसेंटली कुछ बुरा हुआ हो, कोई रिजल्ट अच्छा नहीं गया हो, कुछ ऐसा हुआ हो जो बहुत फेवर में नहीं था आपके, उसको लेकर काफ़ी तनावग्रसित, काफ़ी परेशान रहेंगे। हेल्थ के हिसाब से ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। आ, उल्टा सीधा खाना खाने के कारण थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। लकी नंबर है आपका चार, लकी कलर है आपका रेड, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। चलते हैं मकर यानी कि कैप्रिकॉन राशि की तरफ। काफ़ी पॉजिटिव रहेंगे और अपनी पॉजिटिविटी लोगों में भी बांटने का प्रयास करेंगे। पीस एंड लव, यानी कि शांति और प्रेम की भावना हर तरफ बांटने की कोशिश करेंगे। लोगों को गाइडेंस भी देंगे और हो सकता है कोई आपके पास अपने आप आए गाइडेंस मांगने का, तो उसकी मदद ज़रूर कीजिएगा। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं बहुत अच्छा दिन है, एक मेंटल क्लैरिटी रहेगी, बहुत अच्छा कोई डिसीजन ले सकते हैं। अगर आपको कोई काम मिलता है तो बहुत अच्छी तरह से करेंगे। जॉब करते हैं तो बहुत ही अच्छा दिन है आज का। आपके अच्छे प्रयासों को आ, कोई ना कोई सराहेगा भी, हो सकता है आपके सीनियर, हो सकता है आपके बॉसेस, तो आपको सराहना भी आज मिल सकती है आपके अच्छे कामों के कारण। जो लोग बिजनेस करते हैं थोड़ी तनावपूर्ण स्थिति दिख रही है। आ, अगर पार्टनरशिप में करते हैं तो मेनली बहुत तनाव दिखेगा। आपको ये लगेगा कि जो आपके पार्टनर्स हैं उनका इन्वॉल्वमेंट बहुत कम है और सब कुछ आप अकेले समाजने संभालने की कोशिश कर रहे हैं, जिसके कारण थोड़े तनाव में रहेंगे। लव एंड रिलेशनशिप पे चलते हैं। वह लोग जिनके रिलेशनशिप को स्वीकार नहीं किया जा रहा समाज के द्वारा, उनके पेरेंट्स के द्वारा, किसी के भी द्वारा जिनको स्वीकृति नहीं मिल रही, वो आज बहुत ही परेशान रहेंगे, बहुत तनाव में रहेंगे अपने रिलेशनशिप को लेकर कि सोचेंगे कि क्यों इतनी बंदिशें हैं हम पे कि हम प्यार भी ढंग से नहीं कर सकते। स्टूडेंट्स का आज पूरा जो दिमाग है, जो दिल है, वो रोमांस की तरफ रहेगा, प्यार मोहब्बत की बातों की तरफ रहेगा, जिसका डायरेक्ट इम्पैक्ट आपके स्टडी पर नेगेटिवली पड़ेगा। हेल्थ के हिसाब से कहीं कटने से चोट लग सकती है। जिन लोगों को डायबिटीज़ है आज खास ध्यान दीजिएगा। लकी नंबर है दो, लकी कलर है पिंक, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। अब चलते हैं कुंभ यानी कि एक्वेरियस राशि की तरफ। कुछ नया सीखने के बारे में बहुत प्रयास करेंगे, जिसे कहते हैं थर्स्ट फॉर नॉलेज, यानी कि नॉलेज की प्यास। कुछ ना कुछ सीखने में बहुत प्रयत्नशील रहेंगे, प्रयासशील रहेंगे। कुछ भी देखेंगे तो सोचेंगे कि ये कैसे होता है, मैं ये सीख लूँ। इंस्पायर्ड हो जाएंगे चीज़ों को देखकर बहुत आराम से। तो अच्छा दिन है, कुछ ना कुछ नया सीखना चाहिए। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं बहुत अच्छा दिन दिख रहा है, पूरे कंट्रोल में रहेंगे। कुछ भी काम मिलता है उसको पूरे कंट्रोल से, पूरी अथॉरिटी से करेंगे और अच्छा रिजल्ट भी पाएंगे। बिजनेस के हिसाब से भी आज का दिन बहुत अच्छा दिख रहा है। आ, पैसा तो आएगा, साथ ही में कुछ ऐसा काम करेंगे जो आपको प्रोफेशनल सेटिस्फेक्शन भी देगा। अच्छा दिन दिख रहा है बिजनेस के हिसाब से। लव एंड रिलेशनशिप पे चलते हैं। आज आपको अपने पार्टनर के साथ कहीं घूमने जाने का मौका मिल सकता है। मैं ये नहीं कह रहा कि सीधा ही कहीं बीच पे पहुंच जाएंगे या हिल्स पे पहुंच जाएंगे, कहीं आसपास ही हो सकता है डिनर का मौका मिल जाए, लंच का मौका मिल जाए, कुछ काम कराने के लिए हो सकता है साथ में जाना पड़े, तो कहीं पे जाने का साथ में मौका ज़रूर मिलेगा। उस मौके को ज़रूर, उस मौके का फ़ायदा उठाइएगा और एक अच्छा टाइम अपने पार्टनर के साथ स्पेंड कीजिएगा।
स्टूडेंट्स के लिए कहूँगा आज का दिन अच्छा है। जो जो स्टूडेंट्स पार्ट टाइम जॉब ढूंढ रहे थे उनको कोई अच्छी खबर आज मिल सकती है। हेल्थ के हिसाब से आज का दिन अच्छा है, बस पैरों में हल्की सी आ, हल्का सा दर्द रह सकता है, हल्की सी चोट भी लग सकती है, थोड़ा उस चीज़ का ध्यान दीजिएगा। लकी नंबर है पाँच, लकी कलर है आपका ग्रे, भाग्य प्रतिशत है 75%। चलते हैं पाइसेस यानी कि meen Rashi की तरफ। आपसे ये कहूँगा कि आज थोड़ा टाइम नेचर में स्पेंड कीजिए, किसी पार्क में चले जाइए या छत पे अकेले बैठ जाइए जहाँ पे ज़्यादा शोर ना हो। तो उससे होगा क्या कि हो सकता है रिसेंटली आपके आपको इमेजिनेशन बहुत हो रही हो, बहुत इमेजिनेटिव आइडियाज़ आ रहे हो, लेकिन वो पूरे नहीं हो रहे हो, यानी कि उसको ढंग से आप विजुलाइज नहीं कर पा रहे हो। तो नेचर में टाइम स्पेंड कीजिए, उन इमेजिनेटिव आइडियाज़ को लेकर एक क्लैरिटी आ जाएगी। पहले भी बता चुका हूँ, meen Rashi वाले काफ़ी क्रिएटिव होते हैं, लेकिन कॉन्फिडेंस की कमी होती है, कभी-कभी क्लैरिटी की कमी होती है। तो आज नेचर में थोड़ा टाइम स्पेंड कीजिए, ज़रूर वो क्लैरिटी आती हुई दिखेगी। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं उनके लिए बहुत अच्छा दिन दिख रहा है। जो लोग नई जॉब के लिए ट्राई कर रहे थे उनके लिए तो बहुत अच्छी कोई न्यूज़ आ सकती है। जैसी आपको जॉब चाहिए थी उससे रिलेटेड कोई बहुत अच्छी न्यूज़ आती हुई दिख रही है। बिजनेस के लिए आज का दिन ठीक ठाक है, ज़्यादा रिस्क मत लीजिएगा। कुछ काम जो कर रहे थे, कोई कॉन्ट्रैक्ट जो मिला हुआ था वो पूरा होते हुए दिख रहा है आज, या आने वाले टाइम में पूरा हो जाएगा, उसके रिलेटेड कोई न्यूज़ आ सकती है, लेकिन आज कोई रिस्क आपको बिल्कुल भी नहीं लेना। लव एंड रिलेशनशिप को लेकर बताऊं तो ब्लैंक सा दिन रहेगा, ज़्यादा कम्युनिकेशन नहीं हो पाएगा। हो सकता है एक दूसरे से ज़्यादा टाइम, एक दूसरे के साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड ना कर पाए अपने काम को लेकर या किसी और चीज़ को लेकर, ना ही आपका ज़्यादा दिल भी करेगा अपने पार्टनर से आज बात करने का। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन बहुत अच्छा दिख रहा है। फैमिली का पूरा सपोर्ट रहेगा। अगर कुछ नया करना चाहते थे, कुछ ऐसी चीज़ स्टार्ट करना चाहते थे जिसमें हो सकता है थोड़ा पैसे की ज़रूरत हो और आपको डर लग रहा था कि आपके फैमिली वाले आपकी हेल्प करेंगे कि नहीं करेंगे, तो डरिए मत, आपके फैमिली वाले आज आपकी पूरी तरह से हेल्प करने वाले हैं। हेल्थ से रिलेटेड ये कहूँगा कि जिनको बीपी की प्रॉब्लम है आज बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है। साथ ही में आपको हल्का सा फीवर रह सकता है दिन के एंडिंग पार्ट में, हल्का सा बॉडी की हीट भी अचानक से बढ़ सकती है, आपको लगेगा कि बहुत बॉडी से गर्मी निकल रही है। लकी नंबर है आपका एक यानी कि वन, लकी कलर है आपका केसरी यानी कि सेफ्रॉन, और भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। आज का उपाय आपके लिए है, हनुमान जी को मीठे पान का भोग लगाइए और साथ ही में हनुमान बाहुक का एक बार पाठ कीजिए सुबह सुबह। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगी। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।